शेटर के सिस्टिम के नीचे बैटेगा मैं आपको अभी दिखाता हूँ ये वर्क कैसे करता है अभी देखिए ये जैसे अपना मान लीजे ये अपना शेटर है और शेटर को ये सिस्टिम लगा हुआ है उसके नीचे ये सेंसर भी है ठीक है आप जरा ठीक से देखिए जैसे उठेगा तो यह सिस्टिम उपर चला जाएगा लेकिन सेंसर नीचे ही रहेगा जब अभी अभी यह शेटर लगा हुआ है और सॉरी यह शेटर खुला हुआ है और हमें कभी बाहर जाना है तो इसको सब बस चावी से अन करो शेटर नीचे ले लो नीचे लब लेते तो यह नहीं है नॉर्मली चार स्कुरू बस बाहर से दिखेगे अगर इसको भी कोई खोलने का कोशिश करेगा तो सिस्टिम नीचे गिरेगा और इमिजएट सायरेन चालू होगा शेटर खोलने के पहले ही सायरेन चालू हो जाएगा अभी समझो हम बहार गये है और रात को चोर आया और चोर ने ये शेटर उठा दिया समझो ये देखिये हम उसको उठा लेते तो ये पात सेकंद में और शावी के बिणा बननी होगा शेटर बंद करने चालू होगा इसको चाबी से ही बंद करना है जब तक चाबी नहीं लागाते तब तक यह बसता रहेगा यह सिस्टिम में हमने मेगनेटिक सेंसर यूज किया है मतलब कैसे है कि अगर जोर से भी शेटर अपना कभी पटकता है और शेटर में कुछ प्ले है तो यह फेल नहीं होगा नॉर्मल सिस्टिम में बाकी लोगों के सिस्टिम में एक राड होता है अगर शेटर जोर से पटकाते है तो वो राड बेंड होता है या तो कभी शेटर में प्ले भी रहेगा तो भी ये rod bend हो जाता है और तुम्हारा system fail हो जाता है अपने system में कितना भी play हो अपने shutter में कितना भी play होने दो ये system और sensor का कभी contact तूटने वाला है नहीं है और ये कभी रात को false alarm करेगी नहीं because इसमें कोई contact है नहीं है बराबर जब rod रहेगा अगर जोर से पटकाएगे तो rod bend हो सकता है और इसका जो alarm है, siren जो है उसका ये अंदर के बाजू से लगा हुआ है तो इसको कोई temper नहीं कर सकते normally कुछ लोगों के इसमें यहाँ पे कोई hole रहते है, speaker रहता है उसको अगर screw driver से टच भी करेंगे तो वो तुमारा speaker फट जाएगा और siren बंद हो जाएगा इस type का ये temper proof alarm system है कभी कुछ requirement रहेगा तो microtech.net पे आप संपर्क कर सकते नहींवाद